नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का Aditya Classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। मैं मनीष सोनी फिर से हाजिर हूं। और देखिए आज अपन बात करने वाले हैं राजस्थान की हिस्ट्री। राजस्थान की हिस्ट्री में हम लोग कहाँ तक पढ़ चुके हैं, तो लास्ट टाइम हम पढ़ चुके थे, देखिए यहाँ तक बता देता हूँ मैं आपको। बिल्कुल तराइन का प्रथम युद्ध चलेगा, है ना। चौहान गढ़वाल विवाद पढ़ चुके थे कि पृथ्वीराज चौहान और कन्नौज, यूपी में जो कन्नौज जगह पड़ती है वहाँ के जो जयचंद थे, उन दोनों के बीच में क्या विवाद थे, विवाद के हमने कारण पढ़े, है ना, और विवाद की वो सारी चीज़ें अपन ने कंफर्म कर ली थी। चलिए अब वहाँ से आगे चलते हैं कि यहाँ से आगे क्या हुआ था। तो आज बात करेंगे तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में जो लड़ा गया था, ये था तराइन का प्रथम युद्ध। ठीक है, किस किस के बीच हुआ था तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ यहाँ कि तराइन का पहला युद्ध जो है वो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज, पृथ्वीराज थर्ड वर्सेस मोहम्मद गौरी के बीच हुआ था सर। ठीक है, पृथ्वीराज थर्ड वर्सेस मोहम्मद गौरी, इन दोनों के बीच लड़ा गया था तराइन का पहला युद्ध। क्लियर है, किन दोनों के बीच लड़ा गया है? पृथ्वीराज एवं मोहम्मद गौरी, इन दोनों के बीच लड़ा गया है तराइन का प्रथम युद्ध। क्लियर है। अब देखिए पृथ्वीराज चौहान और गौरी, गौरी कौन था मित्रों? तो गौरी है गजनी का राजा, है ना। गजनी जो जगह पड़ती है गजनी का था गौरी, और अजमेर वाले थे पृथ्वीराज चौहान। दोनों के बीच में युद्ध हुआ। ठीक है, युद्ध का कारण क्या था? पहली बात, युद्ध का कारण क्या था, क्यों दोनों के मध्य युद्ध हुआ था? तो चौहान और जो गजनी शासन थे, सुनिए, पहला कारण तो यह है युद्ध होने का कारण, और बहुत ही अच्छा युद्ध हुआ था ये भयंकर तरीके से। देखिए कारण पहला तो ये था कि चौहान व गजनी, चौहान व गजनी दोनों ही स्थानों के जो शासक थे, इधर चौहान उधर से गजनी वाले, ये लंबे समय से युद्ध करते आ रहे थे। तो अपन कह सकते हैं कि इनकी एक पुरानी दुश्मनी थी, एक पुरानी क्या थी, दुश्मनी थी, है ना। लंबे समय से दुश्मनी चली आ रही थी। क्या चली आ रही थी मित्रों? लंबे समय से दुश्मनी चली आ रही थी। तो एक कारण तो ये था। दूसरा कारण, गौरी ने भटिंडा में अधिकार कर लिया था। जो गौरी था उस गौरी ने तबर हिंद बोलते थे, तबर हिंद क्या बोलते थे? तबर हिंद। तबर हिंद किस जगह को बोलते थे सुन लीजिए, जो वर्तमान में हम कह देते हैं बठिंडा जो है पंजाब का, कौन सा बठिंडा, कहाँ? पंजाब। इस पंजाब के बठिंडा तबर हिंद में इसने अधिकार कर लिया था। तो ये उस समय के दो मुख्य कारण रहे थे, कौन कौन से? एक तो तबर हिंद में गौरी ने क्या कर लिया था, अधिकार कर लिया था। दूसरा चौहान और गजनी में, है ना, गजनी के जो राजा थे उनमें और चौहानों में लंबे समय से सॉरी दुश्मनी चली आ रही थी। लंबे समय से क्या चली आ रही थी? दुश्मनी चली आ रही थी। किन में? चौहान और गजनी के राजाओं में लंबे समय से दुश्मनी चली आ रही थी। दूसरा कारण, तबर हिंद पर कौन? पंजाब तबर हिंद पर गौरी जो है वो क्या कर लेता है? कब्जा कर लेता है। ठीक है मित्रों, तो ये था इस युद्ध का कारण। अच्छा एक बात बताऊं आपको, तबर हिंद पर गौरी ने कब्जा किया है, इससे पहले मैं आपको थोड़ा सा और समझाऊंगा। देखो गौरी इससे पहले भी आया था एक बार, इस हिसाब से मान लीजिए सपोज that ये हमारा राजस्थान है, तो राजस्थान के इस इलाके में पड़ता है पाकिस्तान, ठीक, और पंजाब जो प्रांत है हमारा, हमारा जो पंजाब है वो जस्ट यहाँ पे सीमा बना रहा है हमसे। तो सबसे पहले जब फर्स्ट टाइम गौरी भारत आया था तो वो आया था मित्रों, याद रखिए आप, इस तरफ से, है ना, इस तरफ से गौरी गौरी जो है वो आता है इंडिया में, आज से लगभग चौदह साल पहले। युद्ध है ग्यारह सौ इक्यानवे में, है ना, इससे पहले वो आ चुका है ग्यारह सौ अठहत्तर में। कब आया था? ग्यारह सौ अठहत्तर में गौरी एक बार और आया था। तब मूलराज प्रथम की जो माँ थी उन्होंने गौरी को इस तरीके से सबक सिखाया था, बहुत ही बेहतरीन तरीके से यहां से भगाया था पीट के। एक महिला है ना, एक आयरन लेडी आप कह सकते हैं उस जमाने की, मूलराज प्रथम की जो माँ थी गुजरात की, उनकी भी अपन बात करेंगे। काइंद्रा का युद्ध आता है, काइंद्रा के युद्ध को हम अपन पढ़ेंगे बहुत अच्छे तरीके से। तो काइंद्रा के युद्ध में आप जानोगे ये जानकारी, उसमें राजस्थान के कई राजाओं ने भी भाग लिया था। लेकिन ग्यारह सौ अठहत्तर में जो गौरी है वो बुरी तरीका से, बुरी तरह से पराजित होता है। इधर से जब प्रवेश करता है तो बहुत बुरी तरीके से पिट के और यहाँ से भागता है। लगभग चौदह साल तक वापस नहीं आता है, और आता भी है तो याद रखिए इधर से कभी एंट्री नहीं लेता। कहाँ से आ रहा है वो? पंजाब की तरफ से आ रहा है इधर से, ठीक है। तो लगभग इससे तेरह चौदह साल पहले गौरी पहले भी हार के जा चुका था इंडिया से, है ना, और एक महिला से पिट के गया था, बुरी तरीके से पिट के गया था। उसके बाद गौरी कभी यहाँ से आया ही नहीं। गौरी कहाँ से आ रहा है? पंजाब की तरफ से। तो पंजाब में जो तबर हिंद नामक जगह थी, तबर हिंद मतलब कि बठिंडा, बठिंडा में इसने अधिकार कर लिया था गौरी ने। तो ये दो कारण थे युद्ध के, ठीक है, ये दो कारण थे युद्ध के। तराइन का जो पहला युद्ध है वो गजनी के राजा मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के मध्य लड़ा गया। दो कारण थे, दोनों कारण मैंने आपको समझाए। एक तो चौहान और गजनियों में पुराने समय से, चौहान तथा गजनी के राजाओं में लंबे समय से दुश्मनी चली आ रही थी। दूसरा, गौरी ने बठिंडा मतलब कि तबर हिंद पर क्या कर लिया था, अधिकार कर लिया था। तो इस वजह से भी तबर हिंद पर आ, इसने क्या कर लिया था, अधिकार कर लिया था गौरी ने, तो ये भी कारण रहा था। अच्छा, बात करते हैं आगे कि इस युद्ध में किसकी विजय हुई। तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ मित्रों, ये युद्ध था बड़े ही भीषण तरीके से लड़ा गया था। मोहम्मद गौरी अपनी सेना लेके आता है, ठीक है, मान लीजिए मोहम्मद गौरी यहाँ है और आपको ही पता है कि इनके जो राजा हुआ करते थे सेना के पीछे हुआ करते थे, यहाँ राजा थे, इधर पृथ्वीराज चौहान है, इधर सेना लगा रखी है, ठीक है, यहाँ इनके मंत्री थे। इतना अच्छा वाला युद्ध हुआ था कि गौरी को पूरे बुरी तरीके से तहस नहस कर दिया गया था। गौरी की सेना को पानी तक नहीं नसीब हुआ था, इतना बुरी स्थिति हो गई थी। और आखिरकार ये लोग भागने लग गए थे, है ना, सेना भागने लग गई थी। और दिल्ली का एक शासक था गोविंदराज तोमर। कौन था दिल्ली का, बता दूं आपको, गोविंद राज तोमर। गोविंद राज तोमर जो कि इसके साथ गया था, पृथ्वीराज चौहान के साथ युद्ध में जाता है, है ना। तो जब सेना भाग रही थी गौरी की, तो गौरी ने भी भागना शुरू किया। और जब मोहम्मद गौरी भाग रहा था तो यही वो बंदा था गोविंद राज तोमर जिसने मोहम्मद गौरी को पकड़ लिया था युद्ध में से। देखिए इन लोगों का तो एक ही काम है, जीत रहे हैं तो लड़ते रहो और हार रहे हैं तो भागना शुरू कर दो, हार रहे हैं तो भागना शुरू कर दो। हुआ भी यही था। तराइन के पहला जो युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज थर्ड और मोहम्मद गौरी के बीच में, है ना। कारण मैंने आपको बताए। इस युद्ध में जीत किसकी हुई? इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान जीत जाता है, पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई। जब ये सेना इसकी भाग रही थी, ये बावले भागना शुरू किया इन्होंने, क्या शुरू किया? भागना शुरू किया। तो दिल्ली का एक नौजवान, दिल्ली का एक शासक गोविंद राज तोमर इस गौरी को, गौरी भाग रहा था तो गौरी भाग रहा था तो गोविंद राज तोमर ने एक बाण लिया और चढ़ाया और गौरी के पैर में मारा निशाना लगा के गौरी को घायल कर दिया। गौरी को घायल करके पकड़ने वाला जो बंदा था वो कौन था युद्ध में? गोविंदराज तोमर। गोविंदराज तोमर ने मोहम्मद गौरी को घायल करके पकड़ लिया था। पकड़ के ले जाया जाता है दिल्ली और दिल्ली से ट्रांसफर किया जाता है कहाँ? अजमेर। युद्ध समाप्त हो गया, युद्ध को पृथ्वीराज चौहान जी जीत गए, बहुत अच्छा हुआ। युद्ध जीतने के बाद जब गौरी को वहां ले जाया जाता है तो गौरी वहां पर क्षमा याचना करता है पृथ्वीराज चौहान से, जबकि भुवनमल स्कंदवास जो मंत्री थे वो कहते हैं पृथ्वीराज चौहान को कि आपको क्षमा नहीं करना चाहिए, या तो इसे युद्ध में मार देते या फिर इसे परमानेंट बंदी बना के रखो आप, या फिर मार दो, क्योंकि उन्हें भी आशंका थी कि ये दोबारा बंदा आक्रमण करेगा।
लेकिन पृथ्वीराज चौहान इसके बाद भी युद्ध जीतता है और युद्ध जीतने के बाद मोहम्मद गौरी को क्षमादान दे देता है। मोहम्मद गौरी को क्या दे देता है? क्षमादान दे देता है। ठीक है, तो ये था तराइन का अपना पहला युद्ध यहां तक। मोहम्मद गौरी को क्षमादान दे दिया, मोहम्मद गौरी रिटर्न चला जाता है। अब इसको ये बोलता भी है पृथ्वीराज चौहान की, भाई मैं आपको क्षमा कर रहा हूं, वापस गजनी चला जाओ। अब गौरी माइंडेड आदमी ऐसे थोड़ी जाएगा। इसने बोल दिया कि महाराज माफ करना बट गजनी नहीं जाऊंगा। बोला क्यों? बोला गजनी में मेरा भाई है शासक, और यदि उसको पता चल गया मैं युद्ध हार के आया हूं तो जाती चमड़ी उधेड़ लेगा, जूतियां बनवा लेगा अपने लिए बहरंट वाली। तो फिर बोले यहीं बगल में बठिंडा पंजाब में पड़ा रहूंगा और सलाम ठोकता रहूंगा आपको, सुबह शाम सुबह शाम जय हिंद जय हिंद करता रहूंगा। तो मोहम्मद गौरी को क्षमादान दे दिया जाता है और मोहम्मद गौरी वापस तबर हिंद, कहाँ? तबर हिंद पंजाब में आ जाता है अपने ठिकाने पर। पंजाब में इसने अधिकार कर रखा था पहले से, पंजाब में अधिकार कर रहा था, कर रखा था तबर हिंद पे, तो वहां जाता है वापस। ठीक है, अब वहां से आगे अपन बात करेंगे फिर तराइन के दूसरे युद्ध की। वहां आता है, सेना इकट्ठी करता है, फिर बहुत कुछ होता है। फिलहाल आप लोग यहाँ तक नोट कर सकते हैं। तो इसमें दो तीन लाइनें हैं, वो लिख लीजिए। तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में लिखिए, पृथ्वीराज चौहान वर्सेस मोहम्मद गौरी, गजनी का राजा। सबसे पहले डालिए युद्ध के कारण, सबसे पहले लिखिए युद्ध के कारण, और युद्ध के कारण में लिखिए, युद्ध के कारण में लिखिए चौहान तथा गजनी के राजाओं में, चौहान तथा गजनी के राजाओं में लंबे समय से, चौहान तथा गजनी के राजाओं में लंबे समय से दुश्मनी चली आ रही थी। चौहान तथा गजनी के राजाओं में लंबे समय से दुश्मनी चली आ रही थी। तो एक तो कारण ये हो गया। सेकंड लिखो, सेकंड लिखो और सेकंड में लिखो मोहम्मद गौरी ने, मोहम्मद गौरी ने तबर हिंद, क्या नाम है? तबर हिंद, जो आ, तबर हिंद जो आज का भटिंडा है, है ना, तबर हिंद, भले लिख लेना कोष्टक में, बठिंडा पंजाब पर अधिकार कर लिया था। मोहम्मद गौरी ने तबर हिंद बठिंडा पंजाब पर अधिकार कर लिया था।
और इसी में अगला पॉइंट डालो जीत, और जीत में लिखो इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई। इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई। इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई। और सेकंड बिंदु, दिल्ली के दिल्ली के गोविंद राज तोमर, दिल्ली के गोविंद राज तोमर ने मोहम्मद गौरी को घायल कर दिया। दिल्ली के गोविंद राज तोमर ने मोहम्मद गौरी को घायल कर दिया और पकड़ लिया। क्लियर? अब यहां से आगे चलते हैं। यहां से आ, आगे आता है तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन का द्वितीय युद्ध। क्लियर? तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ है मित्रों ग्यारह सौ बानवे में। कब हुआ है? ग्यारह सौ बानवे में। अब सुनिए, तराइन के द्वितीय युद्ध में होता क्या है? तराइन के द्वितीय युद्ध किस किस के बीच हुआ है? Prithviraj third versus Ghori. Prithviraj third versus Ghori के बीच हुआ है। फिर से ग्यारह सौ इक्यानवे वाले युद्ध में, इस वाले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान जीत गया था और गौरी को इसने माफ कर दिया था। अगले ही युद्ध में गौरी पूरा पूरा बदला लेता है और भरपूर तरीके से आक्रमण करता है। अच्छा, इस युद्ध में पृथ्वीराज चौहान हार जाता है। पृथ्वीराज चौहान इस युद्ध में हार जाता है मित्रों, और गौरी युद्ध को जीत गया। ठीक है, अब सुनिए, पृथ्वीराज चौहान की हार हुई, मोहम्मद गौरी युद्ध को जीत गया। कारण क्या रहे, क्यों पृथ्वीराज चौहान हारा, क्यों मोहम्मद गौरी जीता, आखिर क्या हुआ था? तो इसमें बहुत सारी चीजें थी। मैं आपको बताऊं कि पृथ्वीराज चौहान की जो सेना थी ना, सेना, वो बाउंड्रियों पर कई जगह विवाद चल रहे थे। इसके हर व्यक्ति से विवाद थे, अड़ोसी पड़ोसी से। पृथ्वीराज चौहान के राज्य की जो सीमा थी, सीमा के विवाद चल रहे थे अन्य पड़ोसी राजाओं से। तो इसने अपनी बहुत सारी जो सेना थी वो वहां पर लगा रखी थी सीमा पर, अलग अलग प्रांतों की सीमाओं पर इसकी सेना तैनात थी। सेकंड बात ये कि पूरी सेना को संगठित नहीं किया गया था, अलग अलग प्रांतों की सेना वहीं छोड़ दी गई थी और कुछ सेना, मतलब थोड़ी सेना को लेकर के पृथ्वीराज चौहान युद्ध लड़ता है।
दूसरी बात, पृथ्वीराज चौहान के पास हालांकि पहले संगठित सेना थी, बड़ी सेना थी, अब सेना छोटी है क्योंकि ज्यादातर सेना बिजी है। दूसरी बात, इधर जो जयचंद है, कौन सा कन्नौज वाला जयचंद यूपी का, वो इस युद्ध में गौरी की सहायता करता है पूरी पूरी। वो तो कहता है कि पृथ्वीराज चौहान को साफ करो भाई। तो कई कारण रहे हैं, मैं अभी लिखाऊंगा भी इसके जस्ट बाद कि पृथ्वीराज चौहान के हार के कारण क्या क्या रहे, क्यों युद्ध को हार गया। लेकिन तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बानवे में हार जाता है कौन? पृथ्वीराज चौहान। और जब पृथ्वीराज चौहान हार जाता है तो एक हरियाणा में जगह पड़ती है, हरियाणा में जगह पड़ती है एक कौन सी? सिरसा। हरियाणा में जगह पड़ती है। और हरियाणा में कौन सी जगह पड़ती है मित्रों? सिरसा। सिरसा के पास सरस्वती नामक, हरियाणा में सिरसा जगह पड़ती है। सिरसा के पास, सिरसा के पास कहाँ? सरस्वती नामक स्थान पर, सिरसा के पास सरस्वती नामक स्थान पर पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार कर लिया जाता है, है ना। तो याद रखिए पृथ्वीराज चौहान की गिरफ्तारी कहाँ हुई है? हरियाणा के सिरसा में सरस्वती नामक स्थान पर, सरस्वती नामक स्थान पर पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार कर लिया जाता है और यहाँ से ले जाया जाता है, सीधा ट्रांसफर किया जाता है। पोस्टिंग होती है भैया की कहाँ? गजनी में। और गजनी ले जा करके मार दिया जाता है। ये कतई ऐसे नहीं थे जो क्षमादान दे सकें, नहीं सर, इनको तो सीधा सा फंडा था, पृथ्वीराज चौहान को खत्म करना है बस। जैसे ही पृथ्वीराज चौहान इस युद्ध में हारता है तो हारते ही सिरसा के पास, हरियाणा का, हरियाणा में जगह पड़ती है सिरसा, सरस्वती नामक स्थान पर इसे गिरफ्तार कर लिया जाता है पृथ्वीराज चौहान को, और गिरफ्तार करके गजनी ले जाया जाता है और गजनी ले जाकर के मार दिया जाता है। क्लियर? पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार कर लिया जाता है और गजनी ले जाकर के मार दिया जाता है। अच्छा, इसमें भी जो हसन निजामी है, हसन निजामी जो गौरी का राइटर रहा है गौरी की तरफ से, हसन निजामी, हसन निजामी क्या कहता है तो वो सुन लीजिए मित्रों। हसन निजामी ये कहता है कि पृथ्वीराज चौहान को गौरी ने मारा नहीं था भैया, है ना, पृथ्वीराज चौहान को गौरी ने मारा नहीं था, पृथ्वीराज चौहान ने गौरी के अधीनता स्वीकार कर ली थी। और ये बात हम हजम नहीं कर सकते, आपको पता है, है ना। प्राण जाए पर वचन ना जाए, उस संस्कृति के जीने वाले इंसान हैं, तो हम सर झुका नहीं सकते, सर कटा तो सकते हैं। और यही राजपूतों की थी। लेकिन हसन निजामी, हसन निजामी अपनी एक पुस्तक है, हसन निजामी की पुस्तक है सर, और पुस्तक का जो नाम है वो है ताज उल मासिर। हसन निजामी की पुस्तक है ताज उल मासिर।
ये लीजिए, हसन निजामी की पुस्तक है ताज उल मासिर। हसन निजामी की पुस्तक कौन सी है? ताज उल मासिर। ताज उल मासिर में बंदा लिखता है कि पृथ्वीराज चौहान ने गौरी की अधीनता स्वीकार कर ली थी युद्ध हारने के बाद, और कुछ वर्षों तक पृथ्वीराज चौहान गौरी के अधीन रह के राज्य करता है या अधीन रहकर शासन करता है। ये जानकारी मिलती है हमें ताजुल मासिर नामक पुस्तक में, जो कि किसने लिखी है? हसन निजामी ने। ये कहते हैं पृथ्वीराज पृथ्वीराज चौहान ने कुछ समय तक गौरी के अधीन रहकर के शासन किया था। क्लियर? तो ये था तराइन का द्वितीय विश्व युद्ध, विश्व युद्ध ही कह लो आप इसको उस समय का, ठीक है। बाकी तराइन के द्वितीय युद्ध में पृथ्वीराज चौहान की हार होती है, गौरी की जीत होती है और हरियाणा के सिरसा में सरस्वती नामक स्थान से पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार कर लिया जाता है। ये बात कौन कह रहा है? कवि चंद्रवरदाई, क्योंकि इसके साथ ही था एंड तक। और यहाँ से ले जाते हैं कहाँ? गजनी, और गजनी ले जाकर के इसे मार दिया जाता है। हालांकि गजनी के बाद की जो कहानी है वो अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से कहते हैं। कवि चंद्रवरदाई की यदि बात की जाए तो वो आगे लिखता है कि हाँ, यहाँ से हमें पकड़ लिया गया था, मैं भी पृथ्वीराज चौहान के साथ था। पृथ्वीराज के साथ साथ कवि कहता है कि मैं भी उसके साथ गया था, हम दोनों को गजनी ले जाया गया और गजनी ले जाने के बाद घोर प्रताड़ित किया गया पृथ्वीराज चौहान को। ऐसा बताते हैं कवि चंद्रवरदाई कि उसकी आंखें फोड़ दी गई थी। अब सोचिए, जल्लाद को कहा गया था कि भाई इसकी आंखें निकाल लो, तो जल्लाद ने लोहे की गरम रॉड गरम रॉड लेकर के उसकी आंखों में डाल दी थी अंदर, जिससे पृथ्वीराज चौहान अंधा हो गया था। और कवि चंद्रवरदाई और पृथ्वीराज चौहान को एक ही जेल के उस एक ही कमरे में रखा जाता था, कैद किया जा करके रखा गया था। आगे कवि चंद्रवरदाई कहता है कि भाई मैंने पृथ्वीराज चौहान को कहा था और पूरा एक मैप तैयार किया था, प्लान बनाया था, और उस प्लान के तहत मैंने महाराज जो गौरी था, मोहम्मद गौरी, गजनी का राजा, उसके पास संदेश भिजवाया था कि पृथ्वीराज चौहान को शब्द भेदी बाण विद्या आती है।
आप लोगों को बता दूं मित्रों, ये शब्द वेदी बाण विद्या वही विद्या है जिसका उपयोग महाराजा दशरथ ने किया था और उन्होंने बिना देखे, है ना, नदी पर पानी पी रहे किसी भी पशु के ऊपर या किसी जानवर के ऊपर उन्होंने बिना देखे तीर चला दिया था और वो तीर सीधा जाकर के श्रवण कुमार के हृदय में लगता है। क्यों? क्योंकि वो शब्द वेदी बाण विद्या थी, वो देखा नहीं था उन्होंने, बिना देखे केवल आवाज सुन के, आवाज सुनी और तीर चला दिया। तो ऐसा कहता है चंद्रवरदाई कि यही विद्या पृथ्वीराज चौहान को भी आती थी। मैंने गजनी के राजा मोहम्मद गौरी को कहा कि भाई पृथ्वीराज चौहान को ये विद्या आती है, कौन सी? शब्द वेदी बाण विद्या। तो उसने सहज ही कह दिया कि हाँ बिल्कुल हम देखना चाहेंगे इस चीज़ का प्रदर्शन। तो ऐसा बताते हैं कि दरबार लगाया गया और दरबार में मान लीजिए जैसे यहाँ मैं आपको बताऊं, यहाँ पर बैठा था गौरी, इधर बोलते हैं बोला सात तवे रखवाए गए थे, तवे लटकाए गए थे ऐसे सात, कितने तवे थे? सात। यहाँ मान लीजिए पृथ्वीराज चौहान है, बगल में यहाँ चंद्रवरदाई है और वो कह रहा है मैं उसके बगल में ही खड़ा था, और यहाँ पर सात तवे रखवाए गए थे। पृथ्वीराज चौहान को बताया गया कि भाई पृथ्वीराज चौहान की आंखें तो फोड़ दी गई थी पहले ही, तो उसे बताया गया कि गौरी जो है वो आपकी ये विद्या देखना चाहते हैं, और ऐसा बताते हैं तीन बाण उसको दिए थे कि अगर असफल हो जाओ तो अगले बाण का प्रयोग कर लेना, धनुष और बाण दे करके एक निश्चित दूरी पर उसे खड़ा करके। और इधर जो प्रहरी था उसको कहा गया कि भाई तवे जो थे उन पे आवाज़ करेंगे जैसी, तो उसने जैसी आवाज़ की पृथ्वीराज चौहान तीर तान लेता है और तीर तान करके जब वो तीर तानता है तो वो फिर कवि चंद्रवरदाई जो है वो कहता है कि मैंने इशारे से उसे बताया था, किसे? पृथ्वीराज चौहान को, कि गौरी कितनी दूरी पर बैठा है। तो जैसे ही यहां पर तवों की आवाज होती है तो पृथ्वीराज चौहान एक तीर चलाता है, जो एक तीर सातों तवों को पार करते हुए निकल जाता है। और इतना सुनते ही गौरी की आवाज निकलती है, वाह वाह क्या बात है। और जैसे ही मोहम्मद गौरी वाह या बात क्या बात है कहता है, तुरंत पृथ्वीराज चौहान एक और तीर चढ़ाता है और चला देता है, और वो तीर गौरी के कंठ से होते हुए पार निकल गया था, ऐसे यहां से।
ये पूरी कहानी कौन सुना रहा है? कवि चंद्रवरदाई। वो ये भी कहता है कि मैंने उसे पहले ही बता दिया था कि चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, चार बांस चौबीस गज अंगुल अष्ट प्रमाण, ताऊ पर सुल्तान है मत चूके चौहान। मतलब मैंने उसे पहले ही बता दिया था कि चार बांस चौबीस गज और अष्ट अंगुल दूर, आठ आंगुल के बराबर इतनी दूरी पर कौन बैठा है? गौरी बैठा है। और जैसे ही गौरी ने कहा वाह क्या बात है, तभी पृथ्वीराज चौहान ने एक तीर चलाया जो गौरी की गर्दन को पार करते हुए निकल जाता है और गौरी की वहां मृत्यु हो जाती है। ये कहानी कौन सुनाता है? ये कवि चंद्रवरदाई कहता है कि पृथ्वीराज चौहान ने गौरी को मार दिया था अंततः शब्दवेदी बाण विद्या का प्रयोग करके। बट कुछ लोग इसे सही नहीं मानते हैं, कुछ कहते हैं कि गौरी जीवित था तभी तो वो दोबारा भारत पर आक्रमण करता है बाद में ग्यारह सौ चौरानवे के आसपास। तो अलग अलग तथ्य हैं इतिहास के। फिलहाल तो अपन इतना ही दे, दे, देखते हैं कि तराइन का जो दूसरा युद्ध हुआ था इसमें पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार कर लिया गया था हरियाणा के सिरसा के सरस्वती नामक स्थान से और गजनी ले जाकर के मार दिया गया था। हसन निजामी की पुस्तक ताज उल मासिर कहती है कि नहीं भाई, मारा नहीं गया था, इसने आ, मतलब कि अधीनता स्वीकार कर ली थी गौरी की और गौरी के अधीन कुछ समय तक राज्य किया था। ठीक है, चलिए इसको भी लिख लेते हैं अपन जल्दी से, कॉपी में नोट कीजिए। तराइन का दूसरा युद्ध ग्यारह सौ बानवे, वही पृथ्वीराज चौहान थर्ड वर्सेस गौरी डाल दीजिए और लिखिए पहला पॉइंट डाल के, इस युद्ध में गौरी जीत गया। इस युद्ध में गौरी जीत गया। किसकी जीत हुई? गौरी की जीत हुई। तो इस युद्ध में गौरी जीत गया। अगला बिंदु, सिरसा के पास, सिरसा के पास सरस्वती नामक स्थान, सिरसा के पास सरस्वती नामक स्थान पर पृथ्वीराज को गिरफ्तार कर लिया गया। सिरसा के पास सरस्वती नामक स्थान पर पृथ्वीराज चौहान को गिरफ्तार कर लिया गया तथा गजनी ले जाकर, तथा गजनी ले जाकर मार दिया गया। क्लियर? सिरसा के पास सरस्वती नामक स्थान पर इसे गिरफ्तार कर लिया गया तथा गजनी ले जाकर मार दिया गया। यहां से आगे लिखिए, एक मिनट, इससे आगे लिखते हैं सर, लिखिए हसन निजामी। कौन? हसन निजामी की पुस्तक ताज उल मासिर, हसन निजामी की पुस्तक ताज उल मासिर के अनुसार, हसन निजामी की पुस्तक ताज उल मासिर के अनुसार हसन निजामी की पुस्तक ताज उल मासिर के अनुसार पृथ्वीराज ने कुछ समय, पृथ्वीराज ने कुछ समय गौरी के अधीन शासन किया था। गौरी के अधीन शासन किया था। गौरी के अधीन शासन किया था। क्लियर सर? गौरी के अधीन शासन किया था। क्लियर? चलिए चलते हैं अगले बिंदु पर। अगला जो हमारा पॉइंट रहेगा वो रहेगा पृथ्वीराज के हार के कारण। पृथ्वीराज के हार के कारण आखिरकार युद्ध को पृथ्वीराज चौहान क्यों हारता है? तो मित्रों सबसे पहला कारण मैं आप लोगों को बता दूं कि पृथ्वीराज चौहान युद्ध को हारने के बहुत सारे कारण हैं। पहला कारण तो ये कि किसी ने भी उसकी सहायता नहीं की, किसी भी राजा ने उसकी सहायता नहीं की। कारण उसका सभी राजाओं के साथ विवाद चल रहा था, सीमा विवाद। उसका सभी राजाओं के साथ सीमा विवाद चल रहा था, इसीलिए किसी भी सहायता ने उसकी मदद, आ, किसी भी राजा ने उसकी मदद नहीं की। तो पहला कारण तो यही हो जाएगा। क्या लिखते जाइए साथ के साथ, पृथ्वीराज ने अपने पड़ोसी राजाओं के साथ विवाद थे, अतः किसी राजा ने उसकी सहायता नहीं की। किसी राजा ने उसकी सहायता नहीं की। क्यों नहीं की? कारण आपको पता ही है, क्योंकि इसके साथ सभी राजाओं के विवाद चल रहे थे। इसके अलावा दूसरा कारण हम कह देंगे कि भाई पृथ्वीराज के पास, पृथ्वीराज के पास सेना कम थी। पृथ्वीराज के पास सेना कम थी, क्यों? क्योंकि इसकी जो ज्यादातर सेना थी वो सीमाओं पर तैनात थी, सीमा विवाद के चलते हुए। ठीक है, तो दो कारण हो गए। पहला तो कौन सा हो गया कि पृथ्वीराज के पड़, अपने पड़ोसी राजाओं के साथ विवाद थे, अतः किसी भी राजा ने उसकी सहायता नहीं की। गौरी की सेना, सॉरी पृथ्वीराज की सेना गौरी से कम थी क्योंकि उसकी अधिकतर सेना सेना जो थी अन्य सीमाओं पर व्यस्त थी। इसके अलावा तीसरा कारण हार का यह हो सकता है कि पृथ्वीराज चौहान ने उसे क्षमा कर दिया था और एक साल का पूरा समय दिया था गौरी को तैयार होने के लिए। इसका मतलब गौरी के पास पूरा पूरा समय था कमबैक करने का। ठीक है, तराइन के पहले युद्ध के बाद पृथ्वीराज ने गौरी को तैयारी का समय दे दिया था, तो यह भी कारण हो सकता है। तो अपन लिख सकते हैं कि तराइन के पहले युद्ध के बाद, पहले युद्ध के बाद गौरी को तैयारी का समय मिला। गौरी को तैयारी का पूरे तरीके से समय मिला, अच्छे तरीके से भाई ने ट्रेनिंग की, जिम विम ज्वाइन कर लिया, है ना। सुबह जिम जाए, शाम को जिम जाए, बीच में पृथ्वीराज चौहान मिल जाए तो जय हिंद कर जाए, समझ रहे हो। पूरा एक साल तक जिम विम करके खूब अच्छा बॉर्नविटा पिया भाई ने अच्छे तरीके से, और एक साल तक तैयारी की दोबारा युद्ध की। क्लियर है? तो एक साल का समय मिल गया उसे युद्ध के लिए। अच्छा, और एक और बात कि गौरी जो था, कौन मित्रों? गौरी, है ना, गौरी जो था, एक मिनट एक मिनट मित्रों, एक... हाँ जी सर, आगे बात करते हैं। देखिए पहले युद्ध के बाद गौरी को पूरा समय मिल गया था तैयारी के लिए। दूसरी बात, इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं, जैसे तुर्क जो सेना थी उनके पास घोड़ों का प्रयोग था, है ना, तुर्कों की जो सेना थी उन्होंने घोड़ों का प्रयोग किया था, जबकि जो राजपूत थे इन्होंने हाथियों का प्रयोग किया था। युद्ध में किसका प्रयोग करते थे राजपूत? हाथियों का प्रयोग करते थे। पृथ्वीराज चौहान की सेना के पास हाथी थे जबकि उनके पास घोड़े थे। दूसरी बात कि राजपूतों के जो हथियार थे ना वो भारी हुआ करते थे बेटा, हमारे हथियार भारी हुआ करते थे ना, एक कुंटल का भाला है ना, डेढ़ मन की तलवार, तो हमारे हथियार भारी हुआ करते थे, जबकि उनके पास हल्के हथियार हुआ करते थे तुर्कों के पास। हम तब तक वो एक कुंटल का भाला उठा के फेंकने की तैयारी करेंगे तब तक बंदा आता था यूं काट पीट के और चला जाता था। समझ रहे हो बात को? तो ये कुछ कारण रहे हमारे हारने के, इसीलिए पृथ्वीराज चौहान हार गए। हल्के हथियारों का प्रयोग किया तो ये भी एक कारण हो सकता है। हल्के क्या थे? हथियार थे किनके पास? तुर्कों के पास, जबकि राजपूतों के पास भारी हथियार थे। ठीक है सर, तो बहुत सारे कारण रहे हैं हारने के। फिर अपन कह सकते हैं कि गौरी, मेन चीज गौरी, गौरी एक अच्छा सेनापति था, गौरी एक अच्छा सेनापति था और उसकी कूटनीति की वजह से वो युद्ध जीत गया, है ना, उसकी कूटनीति कूटनीति की वजह से वो युद्ध जीत गया। कौन? गौरी। तो ये सब इसके हार के कारण थे, पृथ्वीराज चौहान की हार के कारण। क्यों युद्ध को हारा बताया मैंने आपको। सबसे पहली गलती तो इसकी कि इसने पहला युद्ध में उसे हराया, तराइन के प्रथम युद्ध में, और हराने के बाद पूरा पूरा समय दे दिया, एक साल दिया खूब तैयारी के लिए, भैया अच्छे से तैयारी कर ले, प्री मेंस पास हो जाएगा, उसके बाद मिलते हैं इंटरव्यू में। इसके अलावा पृथ्वीराज की जो सेना थी वो कम थी, क्योंकि सेना सीमा विवाद की वजह से बटी हुई थी, डिवाइड थी जगह जगह। पहले युद्ध के बाद गौरी को तैयारी का पूरा समय मिल गया। किसी भी राजा ने पृथ्वीराज चौहान की सहायता नहीं की युद्ध में, किसी ने भी।
क्यों? क्योंकि सभी राजाओं के साथ सीमा विवाद चल रहे थे। उनके पास हल्के हथियार थे, तुर्कों के पास, हमारे पास हथियार भारी थे। उनके पास घोड़े थे, हमारे पास हाथी थे। कई विषम परिस्थितियां भी होती हैं चीजों की। इसके अलावा गौरी एक अच्छा सेनापति था। लास्ट में यही कहा जाएगा कि गौरी एक अच्छा सेनापति था जिसकी कूटनीति कूटनीति की वजह से पृथ्वीराज चौहान हार गया और पृथ्वीराज चौहान उसने आ, पृथ्वीराज चौहान को उसने अपनी कूटनीति से ही हराया था, है ना। चलिए, तो ये इसके कुछ हार के कारण हो गए, पृथ्वीराज चौहान क्यों युद्ध हारता है। आगे बात करते हैं कि इसकी हार से युद्ध के क्या प्रभाव पड़े। मतलब पृथ्वीराज चौहान हार गया तो इसके हारने से क्या क्या प्रभाव पड़े, आखिरकार क्या क्या परिवर्तन आए। तो देखिए, मेन प्रभाव तो पृथ्वीराज चौहान को मैं मानता हूं अंतिम हिंदू शासक जिसने दिल्ली पर राज किया। उसके बाद तो डायरेक्ट उन्नीस सौ सैंतालीस में राज हुआ है दिल्ली पर। तो अंतिम हिंदू शासक जिसने दिल्ली पर राज किया पृथ्वीराज चौहान है, तृतीय। इसके हारने के बाद जो तुर्क थे, जो अफगानी थे, उनके लिए भारत में शासन करना आसान हो गया था। वो लोग बड़ी आसानी से शासन कर सकते थे, दिल्ली उनके अधीन थी। ठीक है, तो सबसे पहला तो प्रभाव यही पड़ा क्या कि तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद, है ना, आप लिख सकते हैं तराइन के द्वितीय युद्ध के बाद भारत में भारत में विदेशी, भारत में किसकी विदेशी शासन का सिलसिला शुरू होता है। विदेशी शासन का सिलसिला शुरू हुआ। इससे पहले भारत में विदेशी शासन का सिलसिला नहीं था। विदेशी आक्रांता आते थे तो हम उन्हें पराजित करके भगा देते थे बार बार। और मोहम्मद गौरी भी यहां शासन करने आया नहीं था वास्तव में। मोहम्मद गौरी इससे पहले ग्यारह सौ अठहत्तर काइंद्रा के युद्ध में भारत आता है और जब वो भारत आया था यहां, तो भारत आने के बाद मूलराज प्रथम गुजरात में, मूलराज प्रथम की मां थी, उन्होंने और एक संगठित एक संगठन ने पूरे ने कुछ राजाओं को मिलाकर के एक संगठन बनाया गया था जिसने मोहम्मद गौरी को बुरी तरीके से पराजित कर दिया था और फिर मोहम्मद गौरी चौदह साल तक भारत नहीं आया था। ठीक है, लेकिन उसके बाद गौरी यहां आया क्यों था वास्तव में, तो उसका कारण था बेटा, कुछ लोग कहते हैं कि गौरी को बुलाने वाला था जयचंद। जयचंद ने गौरी को बुलाया था।
दूसरी बात थी कि ये जो इनकी जो प्रकृति थी, ये जो जाहिल लोग थे, ये भारत पर आए थे, आक्रमण करते थे अक्सर कर लूटने के लिए। ये दो ही चीजें लेने के लिए भारत आते थे। और जब ये उस समय भारत आए थे, उस समय भारत आने का एक कारण था, एक मिनट, जब ये उस समय भारत आए थे तो उस समय भारत आने का एक कारण भी था इनका। काइंद्रा के युद्ध में जब ये भारत आए थे, चलिए सही है, देखिए काइंद्रा के युद्ध में जब ये भारत आए थे तो उस समय ग्यारह सौ अठहत्तर में भारत आने का एक कारण भी था कि मूलराज प्रथम के जो पिताजी थे वो युद्ध में मारे जाते हैं। मूलराज छोटा सा एक बच्चा है आठ नौ साल का, और उसकी जो माँ थी वो बहुत सुंदर थी। तो किसी ने इनसे जाकर ये कहा था कि भैया गुजरात सूना पड़ा है, बहुत सुंदर उसकी माँ है, एक सुंदर स्त्री है और बहुत सारा पैसा है। तो ये लोग यहाँ आए आक्रमण करने दो ही चीजों के लिए थे, पैसा और स्त्री। सेना को यही कहकर के लेके आया था गौरी कि भारत चलते हैं, वहां पर आपको पैसा भी मिलेगा और पैसे के साथ साथ स्त्रियां भी मिलेंगी। तो पैसा और औरतों के पीछे ये लोग भारत आया करते थे। चलिए आगे चलते हैं। तो एक तो क्या हो गया कि भारत में विदेशी शासकों का सिलसिला शुरू हो गया, विदेशी शासन का सिलसिला शुरू हो गया भारत में पृथ्वीराज चौहान को हारने के बाद, जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक चला, जो कि उन्नीस सौ सैंतालीस तक चला। क्लियर? तो पहला सबसे बड़ा प्रभाव तो ये पड़ा। तराइन का द्वितीय युद्ध हारने के बाद पृथ्वीराज चौहान हार जाता है। उसके बाद सबसे बड़ा प्रभाव तो ये पड़ता है कि भारत में विदेशी ताकतों का, विदेशी शासन का सिलसिला प्रारंभ हो गया। ठीक है, और ये शासन का सिलसिला कब तक चला? उन्नीस सौ सैंतालीस तक ये शासन का सिलसिला चला। ठीक है सर, आगे देखिए और क्या प्रभाव पड़े। पृथ्वीराज चौहान की हार के बाद गौरी के जो उत्तराधिकारी थे, सुन लीजिए, पृथ्वीराज की हार के बाद, हार के बाद जो गौरी के उत्तराधिकारी थे, है ना, आप लिखते जाइएगा साथ साथ। पृथ्वीराज चौहान की हार के बाद जो गौरी के उत्तराधिकारी थे उनके द्वारा भारत में शासन करना आसान हो गया। भारत में शासन करना क्या हो गया? गौरी के उत्तराधिकारियों के लिए आसान हो गया। इसके अलावा और क्या प्रभाव पड़े सर? तो राजपूतों की जो उभरती हुई महत्वाकांक्षाएं थी, जो राजपूत शासन चरम की ओर बढ़ रहा था, उन महत्वाकांक्षाओं पर एकदम रोक लग गई सर, गौरी के जीतते ही, पृथ्वीराज चौहान के हारते ही। तो याद रखिए, अगला आप तीसरा कारण इसमें लिख सकते हैं सभी विद्यार्थी, राजपूतों की उभरती हुई राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं समाप्त हो गईं और पृथ्वीराज के बाद समाप्त हो गईं और पृथ्वीराज के बाद पृथ्वीराज के बाद कोई भी राजपूत शासक दिल्ली पर अधिकार नहीं कर सका। और पृथ्वीराज के बाद कोई भी राजपूत शासक दिल्ली पर अधिकार नहीं कर सका। क्लियर? कोई भी राजपूत शासक कहाँ अधिकार नहीं कर सका? दिल्ली पर अधिकार नहीं कर सका सर। ठीक है, आगे चलते हैं। तो आगे देखिए, एक और बात आपको बता दूं कि तुर्क यहां आए, तुर्कों ने यहां शासन किया, तो उसके दोनों चीज के प्रभाव पड़ते हैं, नकारात्मक प्रभाव भी पड़ते हैं, सकारात्मक प्रभाव भी पड़ते हैं, है ना। और क्या प्रभाव पड़ते हैं वो समझ लीजिए। नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव कैसे पड़ते हैं? जैसे हमें पहली बार पता चला कि सहतीर स्थापत्य कला में परिवर्तन हुआ, सहतीर, ठीक है। हमें पहली बार पता चला मेहराब, मेहराब ये क्या है? ये स्थापत्य कला के नमूने हैं एक। सहतीर मतलब सीधा सीधा इस तरीके से गेट नहीं हुआ करते थे पहले भारत में, जैसे गेट आजकल बनते हैं। ये मुगलों की देन थी कि सीधे सीधे चौखट लगाए गेट बन गया, ठीक। तो चौखट वाले जो गेट हैं वो मुगलों की देन है सर, सहतीर जिनको बोलते हैं। क्लियर? अच्छा, मेहराब, मेहराब की बात करें तो ये मेहराब मुगलों का दिया हुआ था, इस तरीके से बनता है ना, ऐसे। ये मेहराब जो बोलते हैं ये स्थापत्य कला। देखिए, जब भी दो अलग-अलग संस्कृतियों का संगम होता है तो बहुत सारे नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। तुर्कों का अधिकार हो गया भारत पर, राजस्थान पर, हमारे पर, और दिल्ली में उन्होंने राजधानी बना ली हेड। तो यहां पर मुगल आए तो अलग-अलग दोनों ही जो सभ्यताएं थी, दोनों ही जो संस्कृतियां थी, अलग-अलग प्रभाव पड़ते हैं। हमने कुछ मेहराब बनाने शुरू कर दिए। वहाँ इस्लाम में गाना हराम था, जबकि बहुत अच्छे अच्छे जो गायक हुए हैं आप देख सकते हैं वो इस्लाम धर्म को मानते हैं, बहुत अच्छे अच्छे। अब तो खैर पाकिस्तानी जो गायक आते थे हमारे यहाँ उनका भी बंद हो गया आना, है ना, विवाद की वजह से। बाकी एक से एक बेहतरीन गायक हुआ है, गजल गायक हुआ है, जबकि गाना वगैरह इस्लाम में क्या माना जाता है? हराम माना जाता है, है ना। संगीत को इस्लाम में हराम माना गया है। उसके बावजूद भी भारत, देखिए भारत में कुल मिला के एक मिली जुली आप कह लो संस्कृति, जैसे इंडो इस्लामिक संस्कृति का उदय होता है। भारत में मिली जुली इंडो इस्लामिक संस्कृति का उदय होता है।
है ना। और इस संस्कृति का प्रभाव स्थापत्य, साहित्य, संगीत और चित्रकला सब पर देखा जाता है, ठीक है। नकारात्मक प्रभाव क्या पड़ा भाई? दोनों प्रभाव पड़ते हैं, एक तो सकारात्मक, एक नकारात्मक। पॉजिटिव जो प्रभाव पड़ा था वो भी बताया, अब नेगेटिव प्रभाव सुन लो। जब इन लोगों की पावर बढ़ती है तो इन्होंने हिंदुओं के जो मठ और जो मंदिर हुआ करते थे, जो अद्भुत स्थापत्य कला के नमूने हुआ करते थे, उन्हें तोड़ दिया गया। तो ये नकारात्मक प्रभाव भी पड़े भाई, है ना। स्थापत्य कला को क्षति भी हुई है, साथ ही साथ बहुत सारे बौद्ध मठ और हिंदू मंदिरों को तोड़ दिया गया, है ना, जिससे राजस्थान की कला और संस्कृति का नुकसान हुआ। राजस्थान की कला और संस्कृति का क्या हुआ? नुकसान हुआ। इसके अलावा आपको बताया था मैंने उस उस समय भी कुतुबुद्दीन ऐबक ने संस्कृत पाठशाला तोड़ी थी। तो बहुत सारी कला और संस्कृति का नुकसान होता है। बात करते हैं, आगे चलते हैं, ये तो अपन लिख ही चुके हैं सारी चीज़ें, ठीक है। आगे चलते हैं, देखिए सांस्कृतिक उपलब्धियां, पृथ्वीराज चौहान की सांस्कृतिक उपलब्धियां क्या क्या रही, तो मैं आपको बता देता हूं। एक पद्मनाथ जी हुए हैं और पद्मनाथ के निर्देशन में, पहली बात तो पद्मनाथ के निर्देशन में पृथ्वीराज चौहान के समय आपको बता दूं सांस्कृतिक उपलब्धियां क्या क्या रही थी। कला एवं संस्कृति विभाग की स्थापना की गई थी पद्मनाथ के निर्देशन में पृथ्वीराज चौहान के समय। पृथ्वीराज चौहान पहला शासक हुआ है या प्रथम शासक आप कह लीजिए जिसने कला एवं संस्कृत विभाग की स्थापना की थी अपने, है ना, राज्य में, अपने काल में, अपने समय में, ठीक है। तो कौ, कौन से कला एवं संस्कृत विभाग की स्थापना की गई है? कला व संस्कृति विभाग, इसकी स्थापना की गई साहब, कला एवं संस्कृति विभाग की। और किसके निर्देशन में, किसके निर्देशन में की गई? पद्मनाथ के निर्देशन में। पद्मनाथ के निर्देशन में कला एवं संस्कृति विभाग की स्थापना की गई पृथ्वीराज चौहान के कार्यकाल में। ये प्रभाव पड़ा, ये सांस्कृतिक उपलब्धियां हैं इनकी। दूसरी, इन्होंने एक किले का निर्माण और कराया था बेटा, आप लोगों को बता दूं, पिथौरागढ़। कौन सा किला? पिथौरागढ़, दिल्ली में, है ना, दिल्ली के पिथौरागढ़ नामक किले का निर्माण करवाया। पिथौरागढ़ नामक किले का निर्माण करवाता है कौन? पृथ्वीराज चौहान। तो ये दो सांस्कृतिक उपलब्धियां मेन लिखिए आप, इनको मेन मान के चलिए। एक तो पद्मनाथ के समय कला एवं संस्कृति विभाग की स्थापना की गई राजस्थान में पहली बार पृथ्वीराज चौहान के राज्यकाल में, या पृथ्वीराज चौहान के समय किसकी? पद्मनाथ पद्मनाथ के समय, पद्मनाथ के निर्देशन में कला एवं संस्कृति विभाग की स्थापना की गई। दूसरी बात, पिथौरागढ़ में या पिथौरागढ़ नामक किला बनवाया गया। कहाँ है ये किला? ये किला पड़ता है बेटा दिल्ली में। कहाँ पड़ता है? दिल्ली में, ठीक है। तो दिल्ली में पिथौरागढ़ नामक किला बनवाया गया। क्लियर है?
चलिए आगे चलते हैं, आगे देख लेते हैं एक बार और कि दरबारी विद्वान इनके कौन कौन रहे। तो अगले अगला पॉइंट की बात करते हैं, दरबारी विद्वान। दरबारी विद्वान मैंने आपको कुछ पहले भी लिखा दिए थे, अब दोबारा लिखा रहा हूँ। तो दरबारी विद्वान यहाँ नंबर एक पे हम लिखेंगे चंद बरदाई। तो इनका एक तो मित्र भी था और दरबारी विद्वान भी था, कौन? चंद बरदाई। और चंद बरदाई के बारे में आप ध्यान रखें कि ये वही चंद्र बरदाई है जिसने पृथ्वीराज रासो पुस्तक लिखी है। कई बार पूछा गया है पृथ्वीराज रासो पुस्तक के रचयिता कौन है, तो चंद बरदाई हैं। अच्छा, इस पुस्तक को प्रमाणिक क्यों नहीं माना जाता, मैं बताता हूं आज कारण। ये पुस्तक आदि तो लिखी गई है कब? पृथ्वीराज चौहान के समय। बची कुची आदि पुस्तक को इसका बेटा, किसका? चंदवरदाई का बेटा जलहड़। कौन? जलहड़ इसका पुत्र हुआ था, उसने पूर्ण किया है पुस्तक को। तो चंद्रवरदाई का जो बेटा हुआ है कौन? चंद का पुत्र कौन? जलहड़। जलहड़ ने पूर्ण की है ये पुस्तक। क्लियर है? चंद्र का पुत्र हुआ है जलहड़, और जलहड़ ने इस पुस्तक को पूर्ण किया है। आप लोगों को बता दूं, पृथ्वीराज राजो रासो पुस्तक है, किसने लिखी है? चंद्रवरदाई ने। लेकिन बाकी का हिस्सा जो है वो आ, इसने चंद्र चंद्रवरदाई के पुत्र जलहड़ ने पूरा किया है। और पुस्तक की पहली बार जानकारी भी कल मैं आपको बताया था सोलह सौ अठहत्तर के आसपास मिलती है, जबकि घटनाओं का उल्लेख है ग्यारह सौ है ना इक्यानवे बिनवे यहाँ तक का उल्लेख है। तो बताइए कितने साल, 500 साल हो गए लगभग। तो 400-500 साल बाद कोई जानकारी मिलती है तो उसे प्रमाणिक नहीं माना जाता है या कम माना जाता है, इस वजह से लोग इसे प्रमाणिक नहीं मानते हैं। तो एक तो हो गई चंदवरदाई, दूसरा दूसरा जो था वो था एक कश्मीरी विद्वान था जयानक। क्या नाम है? जयानक। और जयानक महोदय जो थे वो कश्मीर के थे। कहाँ के थे? कश्मीर के थे, कश्मीरी विद्वान थे। इन्होंने पृथ्वीराज विजय नामक पुस्तक लिखी है। कौन सी? पृथ्वीराज विजय, जो कि चौहानों को सूर्यवंशी बताती है, आप याद करो, है ना। पृथ्वीराज विजय पुस्तक के राइट, पुस्तक के राइटर कौन है? जयानक। जयानक कश्मीरी विद्वान थे और पृथ्वीराज चौहान के दरबार में रहते थे। इन्होंने पृथ्वीराज विजय नामक पुस्तक लिखी है जो कि चौहानों को सूर्यवंशी बताती है। इसके अलावा चंदवरदाई पृथ्वीराज रासो के रचयिता है, जो कहता है अग्निकुंड का सिद्धांत दिया है। इसके अलावा बागीश्वर जनार्दन भी इनके दरबारी विद्वान रहे हैं। तो आपको ये नाम बस थोड़े से अगर आप याद रख सकें तो रख लीजिए।
बागीश्वर जनार्दन, ठीक है, बागीश हाँ बागीश्वर जनार्दन हुए हैं। विद्यापति गौड़ हुए थे दरबारी विद्वान में, विद्यापति गौड़। विद्यापति गौड़ के अलावा विश्वरूप और आशाधर भी हुए हैं। विश्वरूप इनके दरबारी विद्वानों में थे। आप कह लीजिए आशाधर, आशाधर भी इनके विद्वानी दरबारी विद्वानों में शामिल थे। क्लियर। तो यदि पृथ्वीराज चौहान के दरबारी विद्वानों की बात की जाए तो मित्रों ये लिस्ट और भी लंबी फहरिस्त है, ठीक है। चंद्रवरदाई पृथ्वीराज रासो के रचयिता और जयानक पृथ्वीराज विजय के रचयिता एक कश्मीरी विद्वान थे। इसके अलावा बागीश्वर जनार्दन, विद्यापति गौड़, विश्वरूप, है ना, आशाधर, ये सब इनके दरबारी विद्वान थे। आगे चलते हैं यहाँ से आगे, तो यहाँ से आगे देखिए पृथ्वीराज चौहान का मूल्यांकन। यदि हमसे कोई कहे कि पृथ्वीराज चौहान का मूल्यांकन कीजिए तो पृथ्वीराज चौहान का मूल्यांकन हम करेंगे सर अलग अलग बिंदुओं के आधार पर। जैसे कि जैसे हम कह सकते हैं कि पृथ्वीराज चौहान पर हमेशा एक आरोप लगाया जाता है ना, पृथ्वीराज चौहान पर हमेशा एक आरोप लगाया जाता है। पृथ्वीराज चौहान के बारे में हमेशा एक इतिहास में आरोप लगाया जाता है और कहा जाता है कि पृथ्वीराज चौहान थे वो परिपक्व नहीं थे, है ना, अपरिपक्व माना जाता है उन्हें। क्या माना जाता है? अपरिपक्व सेनापति। कौन सा? अपरिपक्व सेनापति माना जाता है, है ना। और कहा जाता है कि उनकी दूरदर्शिता ठीक नहीं थी, वो लंबा दूर तक सोच नहीं पाते थे, ऐसा कहा जाता है। जबकि यदि पृथ्वीराज चौहान हमने पूरा पढ़ा है, हम भी अगर पढ़ें इसे ढंग से तो हम इस बात का साफ साफ मूल्यांकन कर सकते हैं कि भाई पृथ्वीराज चौहान अपरिपक्व सेनापति तो नहीं था। क्यों? क्योंकि अपरिपक्व सेनापति होता तो देखिए महोबा का युद्ध, नागौर का युद्ध, भंडानक जनजाति का विद्रोह, नागार्जुन अपरगंगे का विद्रोह, तराइन का पहला युद्ध, मतलब तराइन के दूसरे युद्ध से पहले बंदा कभी किसी युद्ध में नहीं आ रहा। तो यदि कहीं मूल्यांकन किया जाता है पृथ्वीराज चौहान का तो हम कह सकते हैं कि पृथ्वीराज चौहान अपरिपक्व तो नहीं था, अपरिपक्व सेनापति नहीं था, क्योंकि तराइन का युद्ध पहला युद्ध भी उसने जीता है, महोबा का, है ना, इसके अलावा फिर अपना नागौर का, है ना, तो बहुत सारे युद्ध इसने जीते हैं इससे पहले, मतलब तराइन के द्वितीय युद्ध से पहले कोई भी युद्ध नहीं आ रहा है ये, और नहीं आ रहा है, इसीलिए अब उसे अपरिपक्व सेनापति नहीं कह सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा दुश्मन की भागती हुई सेना पर आक्रमण भी नहीं करना तथा माफी मांगने पर दुश्मन को छोड़ देना। दुश्मन की सेना जब मोहम्मद गौरी की सेना भाग रही थी, मैंने आपको बताया कब तराइन का पहला युद्ध हुआ। पहले युद्ध में जब मोहम्मद गौरी की सेना भाग रही थी तो भागती हुई सेना पर इसने आक्रमण नहीं किया, भागने दिया। वो दिल्ली का गोविंदराज तोमर गौरी को ले आता है, गौरी क्षमा मांगता है तो माफ भी कर देता है। तो इस बात से हमें ये बात पता चलती है क्लियर क्लियर कि कि पृथ्वीराज ने अपनी संस्कृति का, अपने आदर्शों का बिल्कुल पालन किया है सर। भाई यही तो हमारे आदर्श, यही तो हमारी संस्कृति हुआ करती थी कि यदि कोई क्षमा मांग रहा है तो उसे क्षमा कर देना चाहिए बड़ा हृदय करके, और कभी भी शत्रु की पीठ पर वार नहीं करना चाहिए, शत्रु के सीने पर वार करना चाहिए। यही हमें बचपन से सिखाया जाता है, यही हमारे संस्कार होते हैं, यही हमारी संस्कृति होती है। तो हम मूल्यांकन में इस बात को जोड़ सकते हैं कि भाई पृथ्वीराज चौहान ने क्षमा करके कोई गलती नहीं की, क्योंकि हमारी भारतीय संस्कृति यही थी कि यदि कोई क्षमा मांग रहा है तो हम उसे क्षमादान दे सकते हैं, अभयदान दे सकते हैं, माफ कर सकते हैं। और दूसरा, भागती हुई सेना पर हम कभी भी आक्रमण नहीं करते। तो जब सेना भाग के जा रही थी तो हमने उस सेना को जाने दिया और मोहम्मद गौरी को भी क्षमादान दे दिया। हालांकि हम कह सकते हैं कि भारत की गुलामी का मार्ग पृथ्वीराज चौहान की हार से ही सुनिश्चित हुआ है। पृथ्वीराज चौहान यदि उस युद्ध को नहीं हारा होता और जयचंद ने उसकी सहायता नहीं की होती गौरी की, तो शायद भारत इतने वर्षों तक गुलाम नहीं रहता। कहीं ना कहीं ये बात टिकी हुई है कि पृथ्वीराज चौहान की हार को ही भारत की जो गुलामी का मार्ग है उसे खोल दिया था, प्रशस्त कर दिया था। लेकिन फिर भी मध्यकालीन भारतीय इतिहास उसके महत्व को नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं सर, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो कई सारे तर्क हैं जो आप दे सकते हैं मूल्यांकन में। यदि पृथ्वीराज चौहान का मूल्यांकन पूछा है, पृथ्वीराज चौहान का मूल्यांकन कीजिए, तो कुछ लोग कहते हैं अपरिपक्व सेनापति था, दूरदर्शिता की कमी थी। ऐसा नहीं है, क्योंकि कभी भी कोई युद्ध हारा नहीं था, एक ही युद्ध हारा है। दूसरी बात, कुछ कहते हैं कि भाई सेना माफी मांग रही थी तो नहीं, सेना भाग रही थी तो छोड़ना ही नहीं चाहिए था, सेना को मार देना चाहिए था गौरी की को फर्स्ट युद्ध में ही, और गौरी को भी क्षमादान नहीं देना चाहिए था। क्यों नहीं देना चाहिए था भैया, ये तो हमारी संस्कृति थी। हालांकि चाहे अंतिम कुछ भी हुआ, लेकिन पृथ्वीराज चौहान वास्तव में अंतिम हिंदू सम्राट रहा है।
उसके बाद कोई भी हिंदू सम्राट दिल्ली पर अधिकार नहीं कर पाया सर। सीधा उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद देश आज़ाद होता है। चलिए आगे चलते हैं, तो मूल्यांकन में आप यही सारे तथ्य प्रस्तुत कर सकते हैं। आगे आ गया गोविंदराज। गोविंदराज से पहले मैं आपको बता देता हूं, पृथ्वीराज चौहान को सर उपाधि दी गई है। पृथ्वीराज चौहान को क्या दी गई है? उपाधि। और पृथ्वीराज चौहान को दो उपाधि दी गई है, एक तो राय पिथौरा, पिथौरागढ़ किले का निर्माण करवाया था इसलिए पहली उपाधि तो है राय पिथौरा, ठीक है। पृथ्वीराज चौहान को क्या कहा गया है? राय पिथौरा। एक कहा गया है दल पुंगल। क्या कहा गया है? दल पुंगल, ठीक है। दल पुंगल मतलब सेना को जीतने वाला, दल मतलब सेना, पुंगल मतलब विजेता, तो दल पुंगल कहा है। <coughs> ये पृथ्वीराज चौहान की दोनों उपाधियां हैं। कौन कौन सी? राय पिथौरा और दल पुंगल, ठीक है। राय पिथौरा और दल पुंगल दोनों ही पृथ्वीराज चौहान की क्या है भैया? उपाधियां हैं। क्लियर। तो यहां आकर के मित्रों पृथ्वीराज चौहान समाप्त होता है। पृथ्वीराज चौहान समाप्त हुआ, उसके बाद जस्ट राजा बनता है कौन? गोविंदराज। क्लियर। और गोविंदराज राजा बनता है, तो गोविंदराज की यदि हम बात करें तो गोविंदराज का पिता कौन है? पृथ्वीराज थर्ड। पृथ्वीराज के दो बेटे थे, गोविंदराज और हरिराज। तो इसका जो पिता है वो कौन है? पृथ्वीराज थर्ड इसका पिता है। दो ही बेटे थे पृथ्वीराज चौहान के, आपको याद हो तो गोविंदराज और हरिराज जब मैंने पढ़ाया था, है ना। और ऐसा बताते हैं कि तुर्कों की अधीनता इसने स्वीकार कर ली थी। किसने? गोविंदराज। गोविंदराज जो है वो तुर्कों की अधीनता स्वीकार कर लेता है, अधीनता, तुर्कों की अधीनता को स्वीकार कर लेता है कौन? गोविंदराज। और अधीनता को स्वीकार करने के बाद ये अजमेर का राजा बन जाता है। कौन बन जाता है? अजमेर का राजा, अजमेर का राजा बन जाता है, ठीक है। और अजमेर का राजा जब ये बन जाता है तुर्कों की अधीनता स्वीकार करके गोविंदराज, तो गोविंदराज को यहां से इसका चाचा था हरिराज, याद हो आपको, है ना। हरिराज पृथ्वीराज चौहान दोनों भाई भाई थे। पृथ्वीराज चौहान राजा बना, याद हो आपको। देखो इधर अर्णोराज की दो पत्नियां थी, एक थी सुधवा और एक थी कांचन देवी, ठीक। कांचन देवी का हुआ सोमेश्वर चौहान, सोमेश्वर का हुआ पृथ्वीराज थर्ड और हरिराज, पृथ्वीराज का हुआ गोविंदराज। तो ये गोविंदराज राजा बनता है और मुगलों की या तुर्कों की अधीनता स्वीकार कर लेता है, अजमेर का राजा बन जाता है। लेकिन इसका जो चाचा था हरिराज, वो इस बात को जब देखता है तो उसे बड़ा दुख होता है। किसको? हरिराज को। कौन था हरिराज? इसका चाचा था। हरिराज ने देखा और इधर बुलाया, इधर आ भाई गोविंदराज। बोला हाँ चाचा जी क्या हुआ? तूने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली, मतलब तुर्कों की अधीनता स्वीकार कर लिया।
और जब ये बात हरिराज को पता चलती है तो हरिराज गोविंदराज को अजमेर की गद्दी से उतार देता है और गिन गिन के चंटू देता है रख रख के कि हम उस संस्कृति के हैं कि प्राण जाए पर वचन ना जाए, मतलब सिर झुका नहीं सकते, सिर कटा सकते हैं। उसके बावजूद तूने मुगलों की, तुर्कों की अधीनता क्यों स्वीकार किया? गोविंदराज को पीट करके यहाँ से भगा दिया जाता है और गोविंदराज चले जाता है रणथंभौर। कहाँ चला जाता है गोविंदराज? रणथंभौर चला जाता है। रणथंभौर में जाके चौहान वंश की स्थापना करता है। तो इसमें आप लिख लीजिए दो लाइनें बस, कौन कौन सी? इसने तुर्कों की अधीनता स्वीकार कर ली तथा अजमेर का राजा बन गया। इसने तुर्कों की अधीनता स्वीकार कर ली तथा अजमेर का राजा बन गया, लेकिन इसके चाचा हरिराज ने, इसके चाचा किसने? हरिराज ने, इसके चाचा हरिराज ने इसे हटा दिया और स्वयं अजमेर का राजा बन गया। क्लियर? तो इसके बाद राजा कौन आएगा? हरिराज, गोविंदराज का चाचा था। अब सुनिए सर, जैसे हरिराज राजा बनता है तो हरिराज का एक सेनापति था। ये सीधा सीधा राजा बनते ही सेनापति, भाई शादी तो हुई नहीं थी इसकी, तो हरिराज का जो सेनापति था राजा बनते ही सीधा सेनापति को बुलाता है। क्या नाम है सेनापति का? सेनापति का बेटा नाम है इसके का चंतरराज। चंतरराज, चंतरराज को बुलाता है और चंतरराज को बुला करके सीधा आदेश देता है कि किस पर आक्रमण कर दो? दिल्ली पर, दिल्ली पर आक्रमण कर दो। ठीक है, होता क्या है, हरिराज का सेनापति सेना ले जाता है और दिल्ली पर हमला करता है, और दिल्ली पर हमला करता है चंदनराज, लेकिन हार जाता है। क्या हुआ? हार गया। कहने का मतलब हरिराज के सेनापति चंतरराज ने दिल्ली पर हमला किया लेकिन वह हार गया। उधर दिल्ली पर शासक था उस समय कुतुबुद्दीन ऐबक का, गौरी के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक का। अब कुतुबुद्दीन ऐबक की बारी आती है। कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक अजमेर पर अटैक करता है सर बदले में। अच्छा, अजमेर वालों की इतनी हिम्मत, कल परसों तो हराया था, अभी तो गौरी पृथ्वीराज चौहान को निपटाया है, अभी हरिराज अटैक कर रहा है, तो कोई बात नहीं। इधर तो ये चंपतराज दिल्ली पर अटैक करता है, हार के आ जाता है। इधर दिल्ली का कुतुबुद्दीन ऐबक फिर अजमेर पर अटैक कर देता है और ये इन्हें फिर हरा देता है, मतलब ये जीत जाता है। कौन जीत जाता है? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक जीत जाता है और जो हरिराज था उसको हरा दिया जाता है। और हरिराज जब हारता है तो अपनी हार से बड़ा दुखी हो जाता है। हरिराज अपनी हार से बड़ा दुखी हो जाता है।
और अपने अंतिम पलों में, अंतिम क्षणों में हरिराज आत्महत्या कर लेता है, लेड पी लेता है। लेड, लेड दिया जाता था उस समय, है ना। लेड पीने के बाद क्या होता है कि आहार नली कट जाती है और अंतः मतलब अंदर ही अंदर रक्त का स्राव होने लग जाता है, उससे व्यक्ति की आत्महत्या हो जाती है। खून की उल्टियां होती हैं तब जाके व्यक्ति मरता है। तो हरिराज ने आपको याद रखना है आत्महत्या कर ली है सर। कौन सी हत्या कर ली है? हरिराज ने आत्महत्या कर ली। क्लियर? हरिराज ने क्या कर ली? आत्महत्या कर ली। और यहां आकर के अजमेर के चौहान समाप्त होते हैं। लिखना चाहो लिख लो हरिराज में कि इसके सेनापति चंतरराज ने दिल्ली पर आक्रमण किया, दिल्ली पर आक्रमण किया, परंतु यह हार गया। कुतुबुद्दीन ऐबक अजमेर पर आक्रमण करता है और इसे हरा देता है। दोनों युद्धों में हार गया। दो युद्ध लड़े अपनी जिंदगी में, दोनों युद्धों में हरिराज हारता है और अंतिम समय में लेड पी करके आत्महत्या कर लेता है। और यहाँ आकर के क्या हो गया? समाप्त हो गया। चौहानों का कौन सा वंश समाप्त हो गया भैया? चौहानों का अजमेर वाला हिस्सा। अजमेर के चौहान यहाँ आकर के समाप्त होते हैं। आगे हम कल पढ़ेंगे रणथंभौर के चौहान, ठीक है। अजमेर के चौहान यहाँ आकर के समाप्त होते हैं। क्लियर होगा आप लोगों का? चलिए तो आगे की बात करेंगे कल रणथंभौर के चौहान पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।